जिंदगी का खेल हंसते हंसते खेलिए, जिंदगी का खेल हंसते हंसते खेलिए, मुस्कुराते दूर मुश्किलें धकेलिए, जिंदगी का खेल हंसते हंसते खेलिए, जिंदगी का खेल हंसते हंसते खेलिए।
ओम शांति, ओम शांति। आप सभी पिछले दो दिनों से Gyan Sarovar के इस शांत आनंददायक वातावरण में निवास कर रहे हैं, तो मैं समझती हूँ इस समय तो सभी तनाव मुक्त होंगे। हम्म, कैसा महसूस करते हैं? तनाव मुक्त हैं सभी? लेकिन जब पुनः अपने स्थानों पर जाएंगे तो फिर वही समस्याएं होंगी, फिर तनाव हो सकता है। हम देखते हैं आज तनाव विश्व व्यापक समस्या है, हर कोई तनाव का अनुभव करता है और स्थिति ये है कि तनाव से हो गई है दोस्ती इस कदर, तनाव होता है तनाव के न होने पर। आज अगर हमें तनाव नहीं हो रहा है तो हम सोचते हैं क्या हम कुछ कर नहीं रहे हैं। और बच्चों को भी आज तनाव होता है। जिस बचपन को खेलने मौज करने की उम्र माना जाता था उसमें भी ये प्रवेश कर चुका है। आपने सुना हमारे यहाँ अनेक प्रभाग हैं, जैसे धार्मिक प्रभाग के अंतर्गत आप सभी आए हैं, ऐसे ही एक चिकित्सा प्रभाग मेडिकल विंग है जो लोगों को स्वास्थ्य की शिक्षा देने के लिए अनेक कार्यक्रम करते हैं। तो एक स्थान पर ऐसे ही स्वास्थ्य मेला लगाया हुआ था और वहाँ अनेक स्टॉल लगे हुए थे। एक माता-पिता अपने बेटे को वो स्वास्थ्य मेला दिखा रहे थे, देख रहे थे। तो वो उस स्टॉल पर पहुँचे जहाँ ये कहा गया कि आप यहाँ अपनी बुराई का दान करें। तो वो कहने का भाव था कि यदि कोई सिगरेट पीता है, शराब पीता है तो वो, या ऐसी ही कोई अन्य बुराई है तो दान करें।
लेकिन माँ को बहुत अच्छा लगा और माँ ने अपने बेटे को कहा कि बेटा तुम चॉकलेट बहुत खाते हो, तुम्हारे दांत खराब हो रहे हैं, तुम यहाँ अपनी चॉकलेट दान कर दो। तो वो बेटे ने कहा कि माँ मुझे सोचने दो, मुझे क्या दान करना है। फिर एक मिनट सोच के वो बोलता है मैं अपनी पढ़ाई दान कर दूँ, हाँ मुझे पढ़ाई से बहुत टेंशन होती है। तो आज हम देखते हैं बच्चों को एडमिशन से लेकर कैरियर के हर मोड़ पर कंपटीशन का सामना करना पड़ता है। और कंपटीशन पास होने का नहीं है, आज कंपटीशन है नब्बे प्रतिशत से ज़्यादा मार्क्स आने चाहिए। और देखा जाता है जब बच्चों के एग्ज़ाम्स चलते हैं तो बच्चे ही टेंशन में नहीं होते हैं, उनके माता-पिता भी उतना ही टेंशन में होते हैं। तो कहते हैं उन्नीसवीं सदी आविष्कारों की सदी थी। विज्ञान ने बहुत सुख सुविधाएं हमें उन आविष्कारों से प्रदान की। तो जो बीसवीं सदी आई वो वास्तव में सुख की सदी होनी चाहिए थी, लेकिन उसे कहा गया age of stress and strain, तनाव का युग। और इक्कीसवीं सदी में हम हैं। मेडिकल साइंटिस्ट कहते हैं कि यदि यही हमारी जीवन शैली रही तो ये इक्कीसवीं सदी age of panic and depression हो जाएगी, यानी भय और निराशा की सदी हो जाएगी। और यदि हम अपनी जीवन शैली में परिवर्तन ले आते हैं तो फिर ये सदी शांति की सदी भी हो सकती है, सुख की सदी भी हो सकती है। तो हम कौन सी सदी में जीना चाहेंगे? एज ऑफ पैनिक डिप्रेशन में जीना चाहेंगे या शांति की सदी में जीना चाहेंगे? शांति की सदी में हम जीना चाहेंगे। तो फिर हमें अपनी जीवन शैली में परिवर्तन लाना आवश्यक है। तो बीसवीं सदी में क्यों तनाव बढ़ा? उसका कारण था समाज के सभी क्षेत्रों में बहुत तीव्र गति से परिवर्तन हुए। आज हम देखते हैं कि पिछले पचास सालों में जो परिवर्तन इस विश्व में हुए हैं वो शायद पिछले हजार सालों में भी इस दुनिया में नहीं हुए। और हमें समय के साथ चलना होता है तो उसके कारण हमारी भी तीव्र गति है, क्योंकि हम समय के साथ नहीं चलेंगे तो हम पीछे रह जाएंगे, हम सफल नहीं होंगे। तो उसने जो संघर्ष और प्रतिस्पर्धा की स्थिति उत्पन्न की उससे तनाव बढ़ा। तो आज का तनाव मानसिक तनाव ज़्यादा है, ऐसे नहीं है पहले तनाव नहीं होता था, लेकिन वो तनाव शारीरिक तनाव अधिक होता था।
तो बीसवीं सदी में बहुत अध्ययन हुए तनाव को लेकर के। साइंटिस्ट हेंसले, उन्होंने इस विषय पर बहुत कार्य किया और उन्होंने तनाव को परिभाषित किया। तनाव हमें तब होता है जब परिस्थितियों की मांग ज़्यादा है, प्रेशर्स ज़्यादा हैं और उसकी तुलना में कोपिंग एबिलिटी कम है, यानी हमारी सामर्थ्य कम है। ये एक प्रकार का दर्द है जिसे हम महसूस करते हैं और वो हमें एक संदेश देता है कि मुझे कुछ परिवर्तन करने की ज़रूरत है और उस परिवर्तन को लाने के लिए हमें कुछ नया सीखना होगा। और आज हम देखते हैं कि प्रेशर्स हमारे ऊपर चारों तरफ से आते हैं। भूतकाल में हमारे जीवन में कुछ ना कुछ घटनाएं घटी होती हैं जिनको हम सोचते हैं। वर्तमान में हम ये देखते हैं कि जब घटना घटी होती है तब वो बहुत छोटी होती है, लेकिन उस बात को हम इतना अधिक चिंतन में लाते हैं कि हम राई को पहाड़ बना देते हैं और उसके तनाव को हम वर्तमान में भी अनुभव करते हैं। ये छोटी सी चीज़ है, मुझे इसको पकड़ने में कोई कष्ट नहीं होता है, लेकिन यदि मैं इसको ऐसे ही घंटों तक अपने हाथ में पकड़ लूँ तो ये मुझे दर्द करने लगेगा और यदि और कुछ घंटे पकड़ लूँगी तो मेरा हाथ सुन्न भी हो जाएगा। ऐसे ही कोई भी बात हमने मन में पकड़ ली, वो हमारे मन में दर्द देने लगती है, वो तनाव पैदा करती हैं। ऐसे ही कुछ भविष्य की चिंताएं होती हैं, चाहे वो नौकरी की चिंता है, बच्चों के भविष्य की चिंता है, उनके शादी की चिंता है, कोई रोग की चिंता है, कई प्रकार की चिंताएं होती हैं। वो वर्तमान में हमें तनाव देते हैं और वर्तमान की अपनी समस्याएं होती हैं। तो उन्होंने ये बताया कि तनाव की स्थिति में हमारे शरीर में केमिकल्स बनते हैं, हमारी बॉडी फिजियोलॉजी चेंज होती है और उसके कारण शरीर में कैटाकोलामिन्स बनते हैं जो स्लो पॉइजन की तरह काम करते हैं और उसके कारण हमारे शरीर में मानसिक और शारीरिक बीमारियां होने लगती हैं। येल यूनिवर्सिटी एक अमेरिका में है जिसमें विद्यार्थियों के ऊपर एक अध्ययन किया गया और उन्हें उनके व्यक्तित्व के अनुसार दो ग्रुप में बांटा गया। एक ग्रुप में उन विद्यार्थियों को लिया गया जिनका व्यक्तित्व जल्दी तनाव में आ जाता था, यानी बहुत जल्दी गुस्से में आ जाते थे, धैर्य नहीं रख सकते थे, अपने मन को शांत नहीं रख सकते थे। और दूसरे ग्रुप में उनको लिया गया जो इसके विपरीत स्वभाव के थे, शांत स्वभाव के थे, अपने मन को धैर्य में रख सकते थे, मन को शांत रख सकते थे।
उनके स्वास्थ्य की जांच की गई तो देखा गया कि उस आयु में दोनों ही ग्रुप का स्वास्थ्य सामान्य था। उनकी 20 वर्ष की आयु थी उस समय, और क्योंकि ये एक अध्ययन था तो हर 10 वर्ष में उनको स्वास्थ्य जांच के लिए बुलाया जाता था। 50 वर्ष की आयु तक आते आते ये देखा गया कि जो ग्रुप ए था उसमें ग्रुप बी की तुलना में 5 गुना अधिक बीमारियां हो चुकी थी, और वो सब साइकोसोमैटिक बीमारियां थी, यानी किसी को हाई ब्लड प्रेशर हो गया था, किसी को डायबिटीज़ हो गई थी, किसी को डिप्रेशन हो गया था, हाँ, या किसी को हार्ट की प्रॉब्लम्स हो गई थी, यानी कोई ना कोई बीमारी उनमें थी और इसीलिए उनके मृत्यु की संभावना भी बी ग्रुप की तुलना में 5 गुना अधिक थी। तो यही कारण है कि हमें अपने तनाव को कम करने का प्रयास करना चाहिए या तनाव मुक्त होने का प्रयास करना चाहिए, क्योंकि तनाव से 70% साइकोसोमैटिक डिजीजेस होते हैं। आप देख रहे हैं यहाँ हमारे दिल की धड़कन बढ़ जाती है जब हम तनाव में होते हैं। सबसे बुरा असर हमारे हृदय पर होता है, ब्लड प्रेशर बढ़ता है और यदि कॉर्नरी ब्लॉकेजेस हैं एड्रेनलिन की वजह से वो आर्टरीज संकुचित हो जाती हैं, हृदय को ऑक्सीजन कम मिलती है, एंजाइना हो सकता है, यानी हार्ट की वजह से जो सीने में दर्द होता है उसे एंजाइना कहते हैं। अगर ब्लॉकेजेस ज़्यादा हैं तो हार्ट अटैक भी हो सकता है। तो ये देखा गया कि हृदय रोगों का एक बड़ा कारण स्ट्रेस है। अन्य कारणों से भी हृदय रोग होते हैं, लेकिन तनाव उसमें एक मुख्य कारण है। तनाव की स्थिति में एसिड ज़्यादा बनता है, हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम में हाइपर एसिडिटी, अल्सर्स होना, एब्डोमिनल पेन हो सकता है, डायरिया होता है। नर्वस सिस्टम पर उसका इफ़ेक्ट आता है तो headache, insomnia, stammering, chronic fatigue, थके थके रहते हैं, शरीर में अनेक स्थानों पर दर्द होना, सिर दर्द, कमर दर्द, जोड़ों में दर्द होना, मस्तिष्क की कार्य क्षमता प्रभावित होती है उससे, हमारी एकाग्रता की शक्ति कम होती है, स्मरण शक्ति कम होती है, निर्णय शक्ति भी कम होने लगती है। और अगर लंबे समय तक तनाव बना रहता है तो फिर डिप्रेशन भी हो सकता है। जैसे अभी हमने बात की, अकेले भारत में करोड़ों लोग डिप्रेशन की दवाई खाते हैं। विश्व की बात तो अलग है।
तो इतना ज़्यादा डिप्रेशन आज बढ़ता जा रहा है। फिर लोग अपने तनाव को कम करने के लिए व्यसनों का सहारा लेते हैं, या तो वो शराब पीते हैं, सिगरेट पीते हैं, अनेक रूपों में तंबाकू मिलता है, पान मसाला, गुटखा, हाँ, उसको चबाते हैं। लेकिन ज़रूरी नहीं है कि उससे तनाव कम हो, पर स्वास्थ्य पर उसका बुरा असर अवश्य होता है। डायबिटीज़ हो सकती है और तनाव के कारण हमारे शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता कम हो जाती है और उसके कारण इन्फेक्शंस, जो वातावरण में जीवाणु होते हैं वो भी, उनका भी इफ़ेक्ट होता है और इन्फेक्शंस हो सकते हैं। आप सभी अपने जीवन में तनाव के अनुभवी हैं। हाँ, अगर मैं ये सवाल पूछूं कि कोई है जो ये कहे मुझे कभी तनाव न हुआ है, न है, न होगा, हाँ, तो हाथ उठा सकते हैं? नहीं। तो इसका मतलब सभी ने अनुभव किया है। तो हम थोड़ा सा आपसे शेयर करना चाहेंगे कि आपकी फैमिली लाइफ में, वर्क प्लेस में ऐसी कौन सी प्रॉब्लम्स आती हैं जब आप तनाव का अनुभव करने लगते हैं। कोई भी बता सकते हैं, या कहेंगे अभी तो हम Gyan Sarovar में हैं, Gyan Sarovar में तो हम बिल्कुल तनाव मुक्त हैं। तो इस पर भी स्टडी की गई। होम्स एंड राहे, ये दो अमेरिकन साइंटिस्ट थे, उन्होंने हमारे जीवन में घटने वाली आम घटनाओं का अध्ययन किया और ये हमें बताया कि जो घटना जीवन में परिवर्तन लाती है वो तनाव पैदा कर सकती है, फिर चाहे वो खुशी की घटना ही क्यों ना हो। डेथ इन द फैमिली, परिवार में किसी प्रियजन की मृत्यु व्यक्ति को कई दिनों तक, महीनों तक तनाव में रख सकता है। डाइवोर्स एंड सेपरेशन, आजकल ये बढ़ता जा रहा है, तलाक के केसेस बढ़ते जा रहे हैं, दो परिवार इसके कारण बहुत तनाव से गुजरते हैं। शादी वैसे खुशी का अवसर है, लेकिन इसमें भी तनाव हो सकता है। हम आपको एक एग्जाम्पल देना चाहेंगे कि एक बार एक बिजनेसमैन थे, उन्होंने एक करोड़ की लॉटरी का टिकट खरीदा। उनके ज़माने में वो बहुत बड़ी रकम थी और भाग्य से उनकी वो लॉटरी खुल गई, लेकिन ये समाचार उनकी पत्नी को मिला। तो पत्नी ने सोचा कि मेरे पति हार्ट पेशेंट है, मुझे सीधा नहीं बताना चाहिए। तो उसने अपने डॉक्टर से सलाह की, जो उनके फैमिली डॉक्टर थे। फैमिली डॉक्टर ने कहा आप उनको मेरे पास भेज दीजिए, मैं समझा दूंगा।
तो जब वो गए फैमिली डॉक्टर के पास तो उसने पहले हेल्थ के बारे में पूछा, फिर उनको थोड़ा समाचार की बात की और फिर कहा अगर आपको दस लाख की लॉटरी लगे तो आप क्या करोगे? कहा डॉक्टर अगर दस लाख मिलेंगे तो मैं एक कार ले लूँगा, मुझे कार की ज़रूरत है। फिर पूछा अच्छा अगर आपको पचास लाख की लॉटरी लग जाए तो क्या करोगे? कहा पचास लाख मिलेंगे तो फिर मैं एक घर ले लूँगा, मुझे घर की ज़रूरत भी है। फिर डॉक्टर ने कहा अच्छा आपको एक करोड़ की लॉटरी लगी है, क्या करोगे? तो उन्होंने कहा डॉक्टर क्यों मजाक करते हैं, ज़रूर मैंने एक करोड़ की लॉटरी का टिकट ख़रीदा है, लेकिन मैं इतना भाग्यवान नहीं हूँ कि मेरी एक करोड़ की लॉटरी लग जाए। तो डॉक्टर ने कहा कि मैं सच बोल रहा हूँ, मैं मजाक नहीं कर रहा हूँ, आपको एक करोड़ की लॉटरी लगी है, आप क्या करोगे? तो वो सोचने लगे और कहा डॉक्टर अगर ये सच है तो फिर मैं पचास लाख आपको दे दूंगा। वो डॉक्टर को हार्ट अटैक हो गया। तो यहाँ भी ऐसा होता है। जो माता पिता होते हैं जिन्हें अपने बच्चों की शादी करनी होती है, उसमें अनेक प्रबंध उनको करने पड़ते हैं, उसमें धन की समस्या हो सकती है। हमारे समाज में तो दहेज की समस्या एक बड़ी समस्या है, या ससुराल पक्ष वालों के व्यवहार की समस्या हो सकती है। तो ऐसी कई स्थितियां होती हैं, नया वातावरण, नई परिस्थिति, नए लोगों के बीच में एडजस्ट करना पड़ता है, तो खुशी के साथ साथ तनाव भी होता है। धन परिवार में आज जो भी विज्ञान ने हमें साधन दिए हैं, हम सब की इच्छा होती है कि वो सब हमें प्रा, प्राप्त होना चाहिए और उसके लिए धन की आवश्यकता होती है। तो अगर धन है तो ठीक, और अगर नहीं है तो कई बार गलत तरीके से भी हम धन कमाने की कोशिश करते हैं। कहते हैं आज भाग दौड़ की ज़िंदगी है, तो क्यों भाग दौड़ है, किसके पीछे भाग रहे हैं? धन कमाने के पीछे हम भाग रहे हैं। कम से कम समय में हम अधिक से अधिक धन कमा लें, ये मानसिकता आज युवा पीढ़ी की है। तो जब हम धन कमाते हैं तो पूरा हम मानते हैं धन ही शक्ति है, धन ही सब कुछ है। पहले कहते थे धन गया तो कुछ नहीं गया, स्वास्थ्य गया तो कुछ गया, और चरित्र गया तो कुछ सब कुछ गया। और अब उल्टा है, अब कहते हैं धन गया तो सब कुछ गया, स्वास्थ्य गया तो कुछ गया, और चरित्र गया तो कुछ नहीं गया। लोग धन कमाने के लिए आज अपने चरित्र की परवाह नहीं करते, अपने संबंधों की परवाह नहीं करते, अपने मूल्यों की परवाह नहीं करते। धन संपत्ति के बंटवारे में थोड़ा कम ज़्यादा होता है, आज भाई भाई के दुश्मन हो जाते हैं, घरों में दीवारें खड़ी हो जाती हैं, बेटे बाप के दुश्मन हो जाते हैं।
तो हम देखते हैं कि हाँ, धन आवश्यकता ज़रूर है हमारे जीवन की, लेकिन धन सब कुछ नहीं है। आप धन से घड़ी खरीद के ला सकते हैं, लेकिन समय खरीद सकते हैं। किताबें खरीद के ला सकते हैं, लेकिन ज्ञान खरीद सकते हैं। आप दवाइयाँ खरीद के ला सकते हैं, स्वास्थ्य खरीद सकते हैं, हाँ, या बिस्तर खरीद के ला सकते हैं, नींद खरीद सकते हैं। तो उसकी अपनी सीमा है। इसीलिए सच्चाई, ईमानदारी से कमाया हुआ धन जीवन में सुख शांति लाता है, और नहीं तो अधिक धन है वो भी तनाव पैदा करता है। आज धन की सुरक्षा की चिंता होती है, इसको गवर्नमेंट से बचाना है, इसे चोरों से बचाना है। कम धन है वो भी तनाव पैदा करता है, लेकिन हमारी आवश्यकता के अनुरूप धन हम सहज कमा सकते हैं। ऐसे ही परिवार में बच्चों की समस्याएं होती हैं माता-पिता को। आज जनरेशन गैप इतना फास्ट है, हर दस साल में पूरी पीढ़ी बदल जाती है। हम सोचते हैं बच्चे आज्ञाकारी हों, हाँ, बच्चे गलत संग में ना पड़ें, जैसा कैरियर हम चाहते हैं, जो हम उनसे अपेक्षाएं रखते हैं वो पूरी करें। हर माता-पिता चाहते हैं बच्चे डॉक्टर हों, इंजीनियर हों, या ऐसा ही कोई ऊंचा कैरियर बनाएं। बच्चे योग्य हैं तो आपकी आवश्यकताओं को पूरा करते हैं, हाँ, लेकिन यदि उनकी रुचि ही नहीं है और वो योग्य भी नहीं हैं तो कई बार बच्चों पर दबाव पड़ता है और उसके कारण वो गलत कदम उठा लेते हैं। हम देखते हैं यहाँ पर राजस्थान में एक कोटा शहर है जहाँ कोचिंग इंस्टीट्यूट्स बहुत हैं और हर साल जब रिज़ल्ट आते हैं तो वहाँ कुछ बच्चे सुसाइड करते हैं। तो ऐसे ही एक बच्चे ने सुसाइड किया और उसने अपने सुसाइड नोट में लिखा कि मेरे पिता चाहते हैं मैं इंजीनियर बनूं, लेकिन मैं तो अभी एग्ज़ाम में फ़ेल हो गया, मुझे पता है मैं कितनी भी मेहनत कर लूं मैं इंजीनियर नहीं बन सकता, लेकिन मैं अपने माता-पिता को निराश भी नहीं करना चाहता हूं और इसीलिए मैं ये कदम उठा रहा हूँ। तो कई बार वो भावनात्मक रूप से अपरिपक्व होते हैं और वो समझ नहीं पाते कि सही कदम क्या है, तो वो ऐसे गलत कदम उठा लेते हैं। तो बच्चे जो चाहते हैं, जो उनकी रुचि है, वो जिस योग्य हैं, उस क्षेत्र में ही हम उनका मार्गदर्शन करें, उन्हें प्रोत्साहन दें। और हम चाहते हैं कि बच्चे हमारे अनुसार चलें तो बचपन से ही उन्हें अच्छे संस्कार दीजिए। अगर आप बचपन से ही उन्हें समय देंगे, अच्छे संस्कार देंगे, तो फिर वो आपको निराश नहीं करेंगे।
ऐसे ही कार्य क्षेत्र पर भी हम आठ घंटे बिताते हैं, काफ़ी समय व्यतीत करते हैं, वहाँ भी कई समस्याएँ आती हैं। हमारे अधिकारी होते हैं, यदि वो कठोर स्वभाव के हैं, आप सारा दिन बहुत मेहनत करते हैं, उसकी प्रशंसा तो नहीं मिलती है, लेकिन एक थोड़ी भी कमी रह जाती है काम में या गलती हो जाती है तो चार लोगों के सामने आपको अपमानित कर दिया जाता है। तो ऐसे अधिकारी से तनाव होता है। ऐसे ही साथियों के बीच में कंपटीशन होता ही है। अगर हेल्दी कंपटीशन है तो वो वास्तव में हमें प्रगति में सहयोग देता है, लेकिन अगर अनहेल्दी कंपटीशन है, उसमें अगर ईर्ष्या द्वेष शामिल है, तो फिर ऐसे कंपटीशन से हमारे स्वास्थ्य पर बहुत बुरा असर होता है और हमें ऐसा कंपटीशन छोड़ देना चाहिए। कन्फ्लिक्ट, साथियों के साथ हम काम करते हैं लेकिन उनसे हमारे विचार नहीं मिलते हैं, काम उनके साथ ही करना है, फिर उनका सहयोग हमें नहीं मिलता है, वो भी तनाव पैदा करता है। कई बार डिमोशन हो जाता है, हम प्रमोशन की अपेक्षा रखते हैं लेकिन पद कम कर दिया जाता है या कई बार नौकरी से ही बिठा दिया जाता है। तो कहते हैं loss of status is more stressful than loss of money and comforts. व्यक्ति की जहाँ बदनामी होती है वो उसके लिए बहुत तनावपूर्ण होता है। बहुत अधिक कार्य का तनाव का बहुत अधिक कार्य है, उसके कारण हम अपने आप को समय नहीं दे पाते, अपने परिवार को समय नहीं दे सकते हैं। वर्किंग कंडीशंस अगर अच्छी नहीं है, बहुत ट्रैफिक, पोल्यूशन, बहुत मशीनों का शोर, पर्याप्त जो स्टाफ है वो नहीं है, योग्य नहीं है, तो ये सब भी वर्क प्लेस पर कारण बनते हैं। आज बहुत लोग पढ़ लिख जाते हैं लेकिन उन्हें नौकरी नहीं मिलती है, और या मिलती भी है तो जैसी वो चाहते हैं वैसी नहीं मिलती है, जॉब सेटिस्फेक्शन नहीं होता है। तो ये देखा गया कि 40% एम्प्लॉयज़ को बहुत अधिक जॉब स्ट्रेस था और जब उनके तनाव को दूर करने के उचित कदम उठाए गए तो उनके कंपनसेशन क्लेम में 70% तक कमी आ गई, इतना अंतर हो गया। तो तनाव मुक्त होने का, तनाव प्रबंधन करने का प्रभाव अवश्य पड़ता है। तनाव के बारे में कुछ भ्रामक धारणाएं हैं। हम ये सोचते हैं कि अगर जीवन में हम सफल होना चाहते हैं, उन्नति करना चाहते हैं, तो तनाव तो अवश्य होगा। बिना तनाव के हम बेस्ट परफॉर्मेंस नहीं दे सकते। तो हम आपसे पूछना चाहेंगे, ये सही है गलत है? हाँ, तनाव के बिना सक्सेस हो सकती नहीं हो सकती? हो सकती। जो समझते हैं हो सकती है वो हाथ उठाइए।
और जो समझते हैं नहीं हो सकती वो हाथ उठाइए। अच्छा, तो यहाँ Gyan Sarovar में आप बैठे हैं, हाँ, उसका प्रभाव है कि हो सकती है, उसमें ज़्यादा हाथ उठाए हैं। तो वास्तव में ये सही है। आप देख रहे हैं यहाँ ग्राफ में कि जब हम स्ट्रेस में काम करते हैं तब हमारे शरीर में कुछ केमिकल्स बनते हैं और वो हमारी परफॉर्मेंस को बढ़ाते हैं। ये कैटाकोलामिन्स हमारे सिस्टम को स्टिमुलेट करते हैं, तो हमें ऐसा लगता है कि हमारी परफॉर्मेंस बढ़ गई है, लेकिन थोड़े समय के बाद ही हमारे शरीर में कॉर्टिसोल बनता है जो हमें थकाने वाला होता है और हमारी कार्यक्षमता कम होने लगती है। तो देखने में आता है कई बार 35-40 साल की उम्र तक आते आते हम तनाव में काम करते हैं, जो सफलता पाना चाहते हैं, जो पद पाना चाहते हैं, जितना धन कमाना चाहते हैं, नाम कमाना चाहते हैं, वो हम कर चुके होते हैं। लेकिन अब स्वास्थ्य की जांच कराते हैं तो पता चलता है कि या तो ब्लड प्रेशर शुरू हो गया है, नहीं तो हार्ट की बीमारी शुरू हो गई, नहीं तो डायबिटीज़ शुरू हो गई। ये सब साइकोसोमैटिक बीमारियां ऐसी हैं जिनका क्योर नहीं है, जो सिर्फ कंट्रोल होती हैं, जिन्हें दवाइयों से कंट्रोल किया जाता है। और फिर जब तक आपको जीना है, आपने 40 साल कमा लिया है और अब जितने भी साल आप जीने वाले हैं, स्वस्थ रहने के लिए हम खर्च करते रहेंगे। एक कंपनी के सीईओ थे, 35 साल की उम्र में वो सीईओ बन गए। बहुत कम उम्र है ये इतना ऊंच पद प्राप्त करने के लिए, और कभी उन्होंने अपनी ज़िंदगी में फेलियर का अनुभव नहीं किया। एक बार क्योंकि मल्टीनेशनल कंपनी थी तो विदेशों के दौरे पर जाना पड़ता था, तो ऑस्ट्रेलिया दौरे पर थे और वहाँ कंपनी को लॉस हो गया। आज तक कभी उन्होंने जीवन में ऐसा अनुभव ही नहीं किया था, तो बहुत टेंशन हुआ उनको, और उनको ये नहीं पता था कि आज दिन तक टेंशन में काम करते करते उनके हार्ट पर बुरा असर आ चुका है। तो उसकी वजह से उनको हार्ट अटैक हुआ और वो इतना मैसिव अटैक था कि वो हॉस्पिटल तक पहुंचने से पहले ही उनकी मृत्यु हुई। अब 35 साल की बजाय अगर वो 45 साल की उम्र में सीईओ बनते तो शायद अपने परिवार समाज को ज़्यादा दे सकते थे। आज देखते हैं बहुत यंग एज में लोगों को हार्ट अटैक्स होने लगे हैं और उसका कारण है तनाव में कार्य करते हैं। कंपटीशन है लाइफ में इतना कि हर समय व्यक्ति जैसे तनाव में काम करता है। लेकिन यदि हम उत्साह से कार्य करते हैं, लगन से कार्य करते हैं, इच्छा शक्ति से कार्य करते हैं, आत्मविश्वास से कार्य करते हैं, तो भी हम सफल होते हैं और उसका हमारे शरीर पर बुरा प्रभाव भी नहीं होता है। ऐसे ही एक भ्रम है कि दूसरे लोग और परिस्थितियां हमारे तनाव के लिए जिम्मेवार हैं।
एक सर्वे किया गया 400 लोगों के ऊपर, उनसे पूछा गया आपके तनाव का कारण क्या है, तो सभी ने दूसरों की ओर उंगली उठाई। हाँ, जैसे एक सास थी, उसका ब्लड प्रेशर हाई हो जाता था, तो उससे पूछा गया तो उसने क्या कहा, हम्म, उसका ब्लड प्रेशर हाई होता तो उसने कहा कि मेरी बहू के कारण मेरा ब्लड प्रेशर हाई हो जाता है, मैं जैसा चाहती हूँ वो नहीं करती है और ही मेरा सामना करती है। ऐसे ही बहू को सिर दर्द होता था, उसको पूछा गया तो उसने कहा मेरी सास के कारण, क्योंकि वो मेरे हर काम में गलती निकालती है जो मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है, इसीलिए मेरे को सिर दर्द हो जाता है। वर्क प्लेस पर मैनेजमेंट को पूछा गया तो उन्होंने कहा कि आजकल वर्कर्स काम नहीं करते हैं, उनकी मांगें इतनी ज़्यादा होती हैं, मांगें पूरी नहीं करो तो वो यूनियन बनाते हैं, हड़ताल करते हैं। सचमुच आजकल लोगों से काम कराना बहुत बड़ा टेंशन है। फिर जब वर्कर से पूछा गया तो उन्होंने क्या कहा, मैनेजमेंट के कारण, मैनेजमेंट काम तो बहुत लेती है लेकिन जो सुविधाएं वेतन हमें देना चाहिए वो नहीं मिलता है, इसके कारण हमें तनाव होता है। माता-पिता को पूछा गया तो बच्चों के कारण, बच्चों को पूछा गया तो माता-पिता के कारण। तो हर एक की उंगली किसकी ओर है, दूसरे की ओर है। तो जब हम एक उंगली दूसरे की ओर करते हैं तो तीन उंगली हमारे खुद की ओर है, यानी एक कमी उसमें है तो पहले तीन कमी मुझ में है। किसको बदलने की ज़रूरत है? हम क्या सोचते हैं, लेकिन हम सोचते हैं मैं सही हूँ, मैं जो सोच रही हूँ, सोच रहा हूँ, मैं जो कर रही हूँ वो सही है, दूसरे को बदल जाना चाहिए। हमेशा हम दूसरों को बदलने की कोशिश करते हैं, ना वो बदलते हैं ना हम बदलते हैं, हमारी समस्याएं बढ़ जाती हैं। हाँ, सास हमेशा सोचेगी बहू को मेरे अनुसार चलना चाहिए, मैं अनुभवी हूँ। बहू क्या सोचेगी, सास को आज के ज़माने को समझना चाहिए। हाँ, ऐसे ही मैनेजमेंट सोचेगा वर्कर्स तो काम करने ही आते हैं। तो जब हम दूसरों को बदलने की कोशिश करते हैं तो कोई बड़ा परिवर्तन नहीं हो पाता। लेकिन स्पिरिचुअलिटी हमें सिखाती है स्व परिवर्तन से विश्व परिवर्तन। हम बदलेंगे तो ही हमें दूसरों को बदलने की हम प्रेरणा दे सकेंगे। जैसे आप सुन रहे हैं दो दिन से यहाँ पर, आध्यात्मिकता सेल्फ चेंज हमें सिखाती है। परिवर्तन की शुरुआत स्वयं से ही होती है। एक बार ऐसे ही एक पति पत्नी ट्रांसफ़र होकर के दूसरे शहर में गए और वहाँ उन्होंने एक अपार्टमेंट लिया, फ्लैट में रहने लगे। आजकल ऐसे अपार्टमेंट में फ्लैट्स होते हैं जो बिल्कुल आमने सामने बने होते हैं। तो ऐसे ही उनका फ्लैट था और मॉर्निंग में वो अपनी बालकनी में बैठ कर के चाय पी रहे थे। सामने वाले फ्लैट की महिला कपड़े सुखा रही थी।
तो ये बहन ने देखा तो उसने कमेंट किया, उसको आदत थी, तो उसने कमेंट किया कि देखो उसने कैसे कपड़े धोए हैं, लगता है इसको कपड़े धोने ही नहीं आते हैं। तो पति ने कुछ नहीं कहा। दूसरे दिन भी ऐसा हुआ, वो जब चाय पी रहे थे तो वो शायद उसके कपड़े धोने का टाइम होता था, फिर वो कपड़े सुखा रही थी। तो आज भी उसने बोला कि कपड़े तो साफ नहीं धुले हैं, लगता है इसके पास अच्छी क्वालिटी का सर्फ नहीं है। अब तीसरे दिन भी जब वो चाय पी रहे थे फिर वो कपड़े सुखा रही थी, लेकिन आज उसने देखा कपड़े बहुत साफ धुले हुए हैं। तो भी उसने कमेंट किया, उसने कहा आज तो इसने बहुत साफ कपड़े धोए हैं, लगता है इसने अपना सर्फ चेंज कर लिया है। तो पति ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया, नहीं आज मैंने बालकनी का शीशा साफ कर दिया है। हाँ, अब कमी कहाँ थी और दिखाई कहाँ दे रही थी। तो हमारे जीवन में भी ज़्यादा हम दूसरों की तरफ देखते रहते हैं, अपनी तरफ हम कम देख पाते हैं। ऐसे ही कई बार हम अपने कार्य को जिम्मेवार ठहराते हैं कि हम बहुत अधिक व्यस्त रहते हैं, इसके कारण हमें तनाव होता है, पर वास्तव में काम से व्यक्ति को तनाव नहीं होता है, लेकिन किस भावना से हम काम करते हैं वो ज़्यादा महत्वपूर्ण है। यदि हम अपने काम को पसंद करते हैं, दिल से करते हैं, तो वही काम हमें खुशी देता है। और यदि हम काम पसंद नहीं करते लेकिन हमसे कराया जाता है, हमारी मजबूरी है उस काम को करना, तो वो थोड़ा काम भी हमें तनाव देता है। अगर हम समझते हैं कि ये काम करने से मुझे खुशी नहीं होती है, ये काम करना मुझे पसंद नहीं है, और यदि हम उसे छोड़ सकते हैं तो छोड़ दीजिए। लेकिन कई बार ये हमारे हाथ में नहीं होता है। हाँ, बहुत सारी बातें हमारे कंट्रोल में नहीं होती, और यदि हमें करना ही है then learn to love your work. जो भी हम कर रहे हैं उसे प्रेम से करिए। फिर भी अगर बहुत अधिक कार्य हैं तो उसे हम व्यवस्थित करें, हम अपने कार्य की सूची बना लें, उसे प्रायोरिटी दें, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट मोस्ट अर्जेंट काम है उन्हें हम पहले कर लें, जो लेस अर्जेंट है उन्हें हम बाद में करें। हम वर्क डेलीगेशन भी कर सकते हैं, जो हमारे सहयोगी हैं उनसे सहयोग लेकर के भी हम अपने काम के बोझ को कम कर सकते हैं। इसको टाइम मैनेजमेंट कहते हैं। यदि हम व्यवस्थित रूप से अपने कार्य को करेंगे तो अधिक काम का तनाव हमें नहीं होगा। लेकिन कई बार ऐसे होता है जो कॉरपोरेट्स होते हैं, जो बिजनेस कंपनियां होती हैं, वो प्रॉफिट चाहती हैं और वो चाहती हैं कि समय सीमा के अंदर हमारा काम पूरा हो जाना चाहिए, नहीं तो लॉस होगा, तो इसके कारण वो डेडलाइंस दे देते हैं। इससे कर्मचारियों पर प्रेशर होता है, लेकिन वो प्रेशर भी क्षमता को बढ़ा देता है, वो कई बार पॉजिटिव काम करता है।
एक बार ऐसे ही एक बिजनेसमैन थे, उन्हें अपने लिए एक वारिस की ज़रूरत थी, तो उन्होंने सोचा कि ये सही समय है, मुझे अपना वारिस ढूंढ लेना चाहिए। तो उन्होंने अखबार में वो विज्ञापन निकाला कि जो मेरे घर के बाहर स्विमिंग पूल है उसको एक कोने से दूसरे कोने तक पार करेगा उसको मैं पाँच लाख का इनाम दूंगा और वो उस मेरे बिजनेस में पार्टनरशिप में भी रहेगा। तो शर्त तो बहुत आसान थी, बहुत सारे लोग आ गए उसके कारण, लेकिन वो जो स्विमिंग पूल था वो कोई साधारण पूल नहीं था, उसमें बहुत सारे सांप भरे हुए थे। अब वो सांपों को देख करके किसी की हिम्मत नहीं हुई कि वो उसमें कूदे, लेकिन एक युवक ने छलांग लगाई एक तरफ से और बड़ी मुश्किल से सांपों से बचते हुए वो दूसरे किनारे पर बाहर आया। वहाँ ही वो बिजनेसमैन खड़े थे, तो उन्होंने उसकी पीठ थपथपाई। उन्होंने कहा कि बेटा तुम बहुत साहसी हो और मुझे तुम्हारे जैसे युवक की ही ज़रूरत थी, अब तुम्हें पाँच लाख का इनाम और मेरे बिजनेस में पार्टनरशिप, हाँ, ये मिलेगी। तो उसने कहा ना तो मुझे आपके पाँच लाख का इनाम चाहिए और ना ही मुझे आपके बिजनेस की पार्टनरशिप चाहिए, पहले मुझे उसे ढूंढने दो जिसने मुझे इस पूल में धक्का दिया है। हाँ, अब वास्तव में वो धक्का उसे बुरा लगा, लेकिन उस धक्के से वो वो कर गया जो उसने नहीं सोचा था कि ये मेरी क्षमता भी है। हाँ, उस धक्के के कारण ही उसने सांपों से भरा हुआ पूल सहज पार कर लिया। तो कई बार ऐसे होता है कि थोड़ा सा प्रेशर हमारे लिए कई बार हमारी क्षमताओं को विकास करने वाला साबित होता है, लेकिन हम उसे पॉजिटिव लें। अपने तनाव को कम करने के लिए कई बार लोग अलग-अलग तरीके अपनाते हैं। ज़्यादातर हम जो साधन प्रयोग करते हैं वो है मनोरंजन के साधन। हम पार्टीज़ में जाते हैं, क्लब्स में जाते हैं। आजकल बड़े-बड़े शहरों में लाफिंग क्लब्स भी होते हैं। लोगों को आर्टिफिशियली हंसाया जाता है ताकि वो अपने तनाव को कम कर लें। हम शायद नेचुरल रूप से हंसना भूल गए हैं। या फिर लोग हॉलीडेज़ पर जाते हैं, सिनेमा देखते हैं, म्यूज़िक सुनते हैं, शराब पीते हैं, सिगरेट पीते हैं, कुछ ड्रग्स लेते हैं। हर एक का अपना अपना तरीका है। कुछ लोग मेडिटेशन भी करते हैं पर कम। ज़्यादातर हम मनोरंजन करते हैं। और जब हम मनोरंजन कर रहे होते हैं तब हमें लगता है हमारा तनाव दूर हो गया है, पूरी तरह से हम तनाव मुक्त हैं। लेकिन जब मनोरंजन समाप्त होता है वही समस्या फिर से सामने होती है फिर से वही तनाव शुरू हो जाता है। तो इसका मतलब हमने सिर्फ अपने तनाव को पोस्टपोन कर दिया। जैसे बुखार होता है तो दो प्रकार की दवाई डॉक्टर देते हैं। एक दवाई होती है सिम्टोमेटिक रिलीफ, हाँ, थोड़े समय के लिए वो हमारे बुखार को उतार देती है, हाँ, जिसको पैरासीटामोल कहते हैं, क्रोसिन, मेटासिन कहते हैं, वो चार घंटे छः घंटे बुखार उतार देगी, लेकिन फिर बुखार चढ़ जाएगा। अगर बुखार को जड़ से ख़त्म करना है तो फिर एंटीबायोटिक्स लेना पड़ता है जो जर्म्स को मारती है। तो ये भी ऐसे ही है, मनोरंजन करना माना सिम्टोमेटिक रिलीफ, थोड़े समय के लिए रिलीफ हो गया, लेकिन हम बीमारी के मूल तक नहीं पहुँचे और इसीलिए हम फिर से तनाव का अनुभव करने लगते हैं। तो हमें ये समझना होगा तनाव का मूल कारण कहाँ है। तनाव का मूल कारण हमारे सोचने के तरीके में है। किसी भी परिस्थिति में हम जिस दिशा में सोचते हैं वैसा ही हम महसूस करते हैं। तो ज़्यादातर तनाव उत्पन्न करने वाली परिस्थितियों में हम नेगेटिव सोचते हैं, क्योंकि नेगेटिव सोचना आसान होता है। इसमें मेरा बुरे से बुरा क्या हो सकता है वो हम जल्दी सोच लेते हैं। इसमें मेरी हानि क्या हो सकती है, इसमें मेरा अनिष्ट क्या हो सकता है, हाँ, अब हम क्या करेंगे, कैसे करेंगे, इन विचारों में जाना बहुत आसान होता है। लेकिन हम पॉजिटिव भी सोच सकते हैं, ये हमारी चॉइस है। एक जैसी परिस्थिति कई लोगों के सामने आती है, सबका रिस्पॉन्स अलग-अलग होता है, क्योंकि हर एक का सोचने का तरीका अलग-अलग होता है। हाँ, मानो अफसर ऑफिस में आप जाते हैं, कोई दो लोगों से गलती हो जाती है और अधिकारी उनको अपने केबिन में बुलाते हैं। तो जो पहला व्यक्ति आता है वो अपनी गलती मान लेता है और कहता है सॉरी, हाँ, आगे से आपको शिकायत का मौका नहीं मिलेगा। बात वहीं ख़त्म हो जाती है और अधिकारी भी संतुष्ट होते हैं। लेकिन जब दूसरे को बुलाया जाता है गलती के लिए तो वो अपनी गलती नहीं मानता है, वो सिद्ध करता है और ही, हाँ मैंने नहीं किया, इसने ऐसा किया इसीलिए ऐसा हुआ, आप हमेशा ही मेरा नाम लेते हो, हाँ, ज़्यादातर। और जब बहस बढ़ जाती है दोनों के बीच में तो अधिकारी नाराज़ हो जाते हैं, असंतुष्ट हो जाते हैं। अब वो कितने दिन तक चलेगा जब तक उनकी आपसी समझ फिर से बने। परिस्थिति एक जैसी है लेकिन दोनों के सोचने का तरीका अलग-अलग। आप ट्रैफिक में जा रहे हैं, किसी ने आपकी गाड़ी को लगा दिया, एक जना उतरेगा गुस्से में गालियां देना शुरू कर देगा, कॉलर पकड़ लेगा उसको, कोशिश करेगा एक लगा भी दूं।
बात बढ़ जाएगी, कई बार पुलिस तक भी जाना पड़ सकता है। हाँ, लेकिन दूसरा है सोचता है कि ट्रैफिक है, मुझे अपने आप को बचाकर चलना है, कोई दूसरे भी गलती करते हैं तो भी मुझे बचाकर गाड़ी को निकाल कर जाना है, थोड़ा लग गया कोई बात नहीं, आगे से ध्यान रखेंगे। परिस्थिति एक जैसी है, हाँ, लेकिन उस एक उसी बात को लेकर के हाँ, एकदम हाइपर हो जाता है, टेंशन में आ जाता है, और एक परिस्थिति पैदा हुई लेकिन उसे सहज रूप से पार कर लिया। ऐसे ही एक बार एक जर्नलिस्ट थे, पत्रकार थे, उन्होंने अपने बीते साल के बारे में लिखा और ये लिखा कि बीता साल मेरे लिए बहुत बुरा रहा, मेरा ऑपरेशन हुआ, कई दिनों तक मुझे बेड पर रहना पड़ा, मैं अपनी नौकरी से रिटायर हो गया, मेरे बेटे का एक्सीडेंट हो गया, उसका एक साल बर्बाद हो गया, मेरे पिताजी की मृत्यु हो गई। तो वो लिख कर के अपनी टेबल पे रख के चले गए। उनकी पत्नी आई, उन्होंने पढ़ा वो, तो वो ऐसा नहीं सोचती थी, तो उसने उस पन्ने को पलटा और पीछे लिखा कि बीते वर्ष भगवान की हमारे ऊपर विशेष कृपा रही, बहुत मदद मिली हमें ईश्वर की। और उसने लिखा कि मेरे पति का ऑपरेशन हुआ, बहुत समय से वो दर्द में थे और उन्हें उस दर्द से सदा के लिए छुटकारा मिल गया। मेरे ससुर की मृत्यु हुई नब्बे साल की आयु में, बिना किसी लंबी बीमारी के वो सहज मृत्यु को प्राप्त हुए। मेरे बेटे का एक्सीडेंट हुआ, उसके पैर में फ्रैक्चर हो गया, उसकी वजह से वो परीक्षा नहीं दे पाया, उसका एक साल बर्बाद हुआ, लेकिन उसे जीवन दान मिला। ये भगवान की बहुत बड़ी कृपा थी हमारे ऊपर। और मेरे पति रिटायर हो गए, वो बहुत पुस्तकें लिखना चाहते थे, आज तक उन्हें समय नहीं मिलता था, लेकिन अब उन्हें समय मिलेगा और वो जो भी लिखना चाहते हैं वो लिख सकेंगे। अब देखिए, एक ही जैसी सिचुएशन को दोनों ने बिल्कुल अलग-अलग तरह से सोचा। एक को लगा बहुत बुरा है और दूसरे को लगा हाँ इसमें तो हमारा कितना लाभ हुआ है, भगवान की कृपा हुई है। तो हमारे सोचने का तरीका है, हम किस तरह से सोचते हैं। परिस्थितियों में दो पहलू होते हैं, जैसे एक सिक्के के दो पहलू होते हैं। यदि उसमें हमारा कुछ बुरा होता है तो कुछ हमारा लाभ भी होता है। तो यदि हम उसके लाभ के पक्ष को देखते हैं तो हमें तनाव नहीं होता। इसके ऊपर हमारे शास्त्रों में एक बहुत अच्छी बोध कथा आती है कि एक बार एक राजा का बहुत बुद्धिमान मंत्री था और वो अपने हर काम में मंत्री से सलाह लेता था। तो एक बार राजा की उंगली कट गई। उसने अपने मंत्री को दिखाया, देखो मंत्री जी मेरी उंगली कट गई। तो राजा ने कहा कि आ, मंत्री ने कहा महाराज जो हुआ वो अच्छा हुआ।
तो राजा को गुस्सा आ गया कि मेरी उंगली कट गई, अच्छा कैसे हुआ, ये मंत्री मेरे वफादार नहीं हैं। गुस्से में आके उसने उनको जेल में बंद करा दिया। अब राजा को शिकार खेलने का शौक़ था, थोड़े दिनों में वो जंगल में शिकार खेलने के लिए जाता है। शिकार का पीछा करते करते वो बहुत घने जंगल में पहुंच जाता है। वहाँ कबीले के लोग रहते थे और उस ज़माने में कबीले के लोग कई बार अपनी देवी को मनुष्य की बलि चढ़ाते थे। तो वो उनका उत्सव का दिन था और उस दिन देवी को उन्हें मनुष्य की बलि चढ़ानी थी। तो ढूंढ रहे थे किसी मनुष्य को, ये राजा पकड़ा जाता है। तो वो उन्हें समझाने की कोशिश करता है, मैं आपका राजा हूँ, आप मेरी बलि चढ़ाएंगे। तो कहते हैं राजा तो सर्वोत्तम होता है, ऐसी बलि पाके हमारी देवी बहुत प्रसन्न होगी, हम आपको नहीं छोड़ेंगे। वो ले जाते हैं उसको मंदिर में और पुजारी बलि के नियम के अनुसार देखता है, संपूर्ण बलि है। तो देखा राजा की तो उंगली कटी हुई है। तो कहा ये तो अंग भंग है, ये संपूर्ण बलि नहीं है, इसे छोड़ दो, कोई दूसरा मनुष्य ढूंढो। अब राजा छूट जाता है और जब वो लौट रहा होता है तो उसे मंत्री की बात याद आती है, जो हुआ वो अच्छा हुआ। उसने सोचा सचमुच आज उंगली कटी हुई थी, इसीलिए बलि चढ़ने से बच गई, नहीं तो कोई बचाने वाला नहीं था। तो वो पहुंचता है अपने राज्य में और जाते ही वो मंत्री को जेल से बुलाता है और कहता है मंत्री जी माफ़ कर दीजिए, मुझे आज आपकी बात समझ में आ गई। पूरी घटना सुनाता है, लेकिन फिर कहता है एक प्रश्न है मेरे दिमाग में। उसने कहा मैंने आपको जेल में बंद किया, ये तो आपके साथ बुरा ही हुआ। तो उसने कहा नहीं महाराज, ये भी अच्छा हुआ, हाँ मैं जेल में था इसीलिए आपके साथ नहीं था, अगर मैं अगर मैं जेल में नहीं होता तो आपके साथ होता, आपकी बजाय मेरी बलि चढ़ जाती, मैं तो संपूर्ण था। तो देखने में घटना कैसी थी? दोनों के लिए बहुत बुरी थी, लेकिन उसमें दोनों का ही भविष्य में भला था। थोड़ा भविष्य के पर्दे में था, तुरंत नजर नहीं आ रहा था। तो हमारे जीवन में भी कई बार ऐसे होता है, जो गीता में कहा जो हुआ था वो अच्छा था, जो हो रहा है वो अच्छा है और जो होगा वो भी अच्छा ही होगा। तो जीवन में होने वाली हर घटना में कोई ना कोई राज होता है हमारे लिए, जो शायद हम उस समय नहीं समझ पाते हैं, और जब हम ये राज को बुद्धि में रखते हैं तो हमारा धैर्य बना रहता है और हमें उतना तनाव नहीं होता है।
हमने समझा कि तनाव हमें तब होता है जब प्रेशर्स ज़्यादा हैं और कोपिंग एबिलिटी कम है। तो या तो हम प्रेशर्स को कम कर दें तो हमारा तनाव घट जाएगा, या फिर हम अपनी कोपिंग एबिलिटी को बढ़ा लें तो हमारा तनाव घट जाएगा। हम प्रेशर्स को कम नहीं कर सकते। मेरे जीवन में कोई समस्या ही ना आए ऐसा हो सकता है? हाँ, समस्याएं हमारे कंट्रोल में नहीं हैं, समस्याएं हमसे पूछ कर नहीं आती हैं। जीवन सुख से बीत रही होती है, अचानक पता नहीं कहाँ से कुछ हो जाता है। तो हमें उसका सामना करना पड़ता है, हमें उसे सहन करना पड़ता है। आत्मविश्वास, धैर्य रख करके हमें उसे पार करना होता है। ये हमारी आंतरिक शक्तियां हैं, इसे हम बढ़ा सकते हैं, लेकिन समस्याओं को हम नहीं ख़त्म कर सकते। तो राजयोग का अभ्यास, ध्यान करना, योग अभ्यास करना, वो हमारी कोपिंग एबिलिटी को बढ़ाता है, हमारी आंतरिक क्षमताओं को बढ़ाता है। आप सीख रहे हैं राजयोग में दो चरण हैं, आत्मचिंतन करना, आत्मनिरीक्षण करना, और जब हम सेल्फ रियलाइजेशन करते हैं तब हमें समझ में आ जाता है हमारी समस्या कहाँ है और इसका समाधान कैसे हो सकता है। यानी हमें अपनी कमी समझ में आती है। सामान्यतः हम बाह्यमुखी होते हैं क्योंकि हम दूसरों को ज़्यादा देखते हैं, लेकिन योग अभ्यास के समय हम अंतर्मुखी होते हैं, हम अपने आप को देखने लगते हैं। जब हम आत्म अवलोकन करते हैं तब हम सच में अपनी स्थिति को समझ पाते हैं और उसका समाधान क्या है वो भी हम समझ पाते हैं। तो हमारा आधा तनाव वहीं कम हो जाता है। दूसरा चरण है योग में हम ईश्वर से संबंध का अनुभव करते हैं, जो शांति के सागर हैं, जो सर्वशक्तिवान हैं। मन को शांति मिलती है, मन एकाग्र होता है तो हमारा मनोबल बढ़ जाता है। और जब मनोबल ऊंचा होता है तो बड़ी बात भी हमें छोटी लगती है और हम परिस्थिति को खेल की तरह पार कर लेते हैं। इसीलिए जो भी आध्यात्मिक व्यक्ति हुए हैं, हम देखते हैं उनके जीवन में कैसी भी परिस्थितियां आती हैं, लेकिन वो सहज रीति से उसको पार करते हैं। ते जिसका साथी है भगवान, उसका क्या करेगा आंधी और तूफान। तो हम देखते हैं क्राइस्ट हुए, महात्मा बुद्ध हुए, महात्मा गांधी हुए, सुकरात हुए, मदर टेरेसा हुई, जिनको भी हम देखते हैं, ऐसा नहीं उनके जीवन में कठिनाई नहीं आई, कठिनाई आती है, लेकिन उसे हमें सहज रूप से कैसे पार करना है। एक बार संत एकनाथ के जीवन की घटना है, वो गंगा स्नान करने के लिए गए, महाराष्ट्र से खास हरिद्वार गए वो गंगा स्नान करने। और जब वो गंगा स्नान करके लौट रहे थे तो रास्ते में एक पठान, रास्ते में जो घर पड़ते थे उसमें एक पठान को मजाक सूझा और उसने उनके ऊपर थूक दिया।
तो वो पुनः आ गए, फिर से गंगा स्नान किया और फिर जब दोबारा जा रहे थे फिर उसने थूक दिया। हाँ, वही देखना चाहता था कि ये क्या कहते हैं, लेकिन उन्होंने देखा भी नहीं कि कौन थूक रहा है। वापस आके दोबारा स्नान कर लिया। फिर तीसरी बार, चौथी बार, कई बार ऐसा हुआ और बिना कुछ कहे उन्होंने कितनी ही बार स्नान कर लिया। अब वो पठान उससे रहा नहीं गया, वो उतरकर अपने छज्जे से नीचे आ गया और उसने कहा कि आपके साथ ऐसा व्यवहार करने वाला मैं हूँ, आपको मुझे कुछ कहना है? उन्होंने कहा हाँ ज़रूर, मैं आपको धन्यवाद देना चाहता हूँ। मैं महाराष्ट्र से इतना दूर से गंगा में स्नान करने के लिए आया हूँ, आज आपके कारण इतनी बार मैंने गंगा में स्नान किया, नहीं तो मैं एक ही बार स्नान करके चला जाता। हाँ देखिए, सोचने का तरीका ही अलग है। तो आध्यात्मिकता व्यक्ति की सोच बदल देती है। अब साधारणतया कोई हमारे ऊपर थूकेगा तो हम क्या करेंगे? हाँ, अच्छी तरह से समझा देंगे उसको थूकने का मतलब क्या होता है। तो ये अंतर हम जीवन में महसूस करते हैं। और 25 साइंटिफिक स्टडीज़ में ये देखा गया, जब हम योग करते हैं तब हमारी बॉडी फिजियोलॉजी चेंज होती है। जैसे तनाव की स्थिति में हमारे शरीर में केमिकल्स बनते हैं वो हानिकारक हैं, ऐसे ही योग की स्थिति में भी हमारे शरीर में कुछ केमिकल्स बनते हैं वो लाभदायक हैं। उन्हें हम एंडोर्फिन्स, एनकेफेलिन्स, सेरोटोनिन्स कहते हैं। वो हमारे सारे सिस्टम को बैलेंस करते हैं। हमारी हार्ट रेट कम होती है, ब्लड प्रेशर कम होता है। जब हम योग करते हैं तब हमारी heart rate, blood pressure, respiration, metabolism, cholesterol, ये सब कम होने लगता है और सभी अंग एक संतुलन में काम करते हैं और हम तन से भी स्वस्थ होते हैं। तो योग मन को भी स्वस्थ बनाता है और तन को भी स्वस्थ बनाता है। इसीलिए आज योग लोकप्रिय हो रहा है। दो साल से हम योग दिवस मना रहे हैं, अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस। हाँ, हमारे माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के प्रयास से पूरा विश्व दो साल से योग दिवस मना रहा है। तो क्यों योग को स्वीकार किया पूरे विश्व ने? क्योंकि योग से हमें स्वास्थ्य लाभ होता है और ये अनेक वैज्ञानिक प्रयोगों में आज सिद्ध हो चुका है। अपने यहाँ भी जो ग्लोबल हॉस्पिटल है वहाँ पर हार्ट पेशेंट्स के लिए coronary artery disease regression programme किया जाता है। ये 18 सालों से हृदय रोगियों के लिए करते हैं और विशेष उन रोगियों के लिए जिनको डॉक्टर्स ने बाईपास एडवाइस किया है।
और किन्हीं कारणों से वो हार्ट का ऑपरेशन नहीं करा सकते हैं, तो वो रोगी यहाँ आते हैं, उनको सात दिन यहाँ कैंप में रखा जाता है और उनकी लाइफस्टाइल चेंज करते हैं, यानी उन्हें शुद्ध सात्विक शाकाहारी भोजन लेना है, प्रतिदिन 40 से 45 मिनट व्यायाम करना है और प्रतिदिन योग अभ्यास करना है, और योग अभ्यास की विधि उनको सिखाई जाती है। एक साल के अंदर अंदर उनके जो कोरोनरी ब्लॉकेजेस हैं वो रिवर्स हो जाते हैं, यानी ओपन हो जाते हैं। अब तक ऐसे पाँच हज़ार से भी अधिक मरीज़ बिना बाईपास सर्जरी के स्वस्थ हो चुके हैं। तो ये हमें प्रैक्टिकल प्रमाण मिलता है कि योग हमें स्वस्थ बनाता है, क्योंकि ज़्यादा रोग आज मनोकायिक रोग हैं, तो यदि मन स्वस्थ हो गया तो वो तन अपने आप ही स्वस्थ कर देता है। अब चाहे हमारी पर्सनल लाइफ है, फैमिली लाइफ है या वर्क प्लेस की लाइफ है, ये तीन बातें हमारे सामने आती हैं, रोल्स, रूटीन्स एंड रिलेशनशिप। हम सभी कोई ना कोई रोल प्ले कर रहे हैं, कोई ना कोई कार्य हम करते हैं, संसार में हम सभी को रोल मिला हुआ है, लेकिन उस रोल का प्रभाव हमारे ऊपर पड़ता है, क्योंकि हम ये नहीं समझते हैं कि मैं एक आत्मा हूँ और शरीर के माध्यम से मैं ये कर्म कर रही हूँ, ये रोल मुझे मिला हुआ है। हम जो करते हैं वही अपने आप को समझने लगते हैं। We are human doings, not human beings. आज के समय में हम ह्यूमन बीइंग नहीं समझते अपने आप को, लेकिन जो हम करते हैं वो मेरी पहचान है। तो मानो आप अफसर हैं, आठ घंटा आप काम करवाते हैं, ऑफिशियल बने रहते हैं वहाँ पर, लेकिन जब घर लौटते हैं तो रोल चेंज हो जाता है, घर में अफसर नहीं है। अब घर में भी अगर अफसर जैसा व्यवहार करेंगे तो घर वालों को पसंद नहीं आएगा। वो आपसे स्नेह चाहते हैं, अपनापन चाहते हैं, सहयोग चाहते हैं, लेकिन यदि हम उनसे वो स्नेह का व्यवहार नहीं कर पाते तो घर परिवार वाले असंतुष्ट होते हैं। कई बार ऐसा होता है हम वर्कर हैं, अफसर नहीं है, वर्कर हैं, हमें काम करना होता है, और जो हमसे काम कराते हैं वो कई बार गुस्सा भी करते हैं। हमको शांत रहना होता है, हम तुरंत कुछ कह नहीं सकते, गुस्से को पी लेते हैं। लेकिन जब घर लौटते हैं तो घर का जो सदस्य सामने आता है उस पर हम अपना गुस्सा निकालते हैं, वहाँ निकाल सकते हैं। तो ऑफिस का टेंशन हम कहाँ लेकर आ रहे हैं? घर में। और कई बार घर का टेंशन हम ऑफिस में ले जाते हैं। तो ना हम वहाँ रिलैक्स रह पाते हैं, ना हम घर में रिलैक्स रह पाते हैं। लेकिन स्पिरिचुअलिटी हमें जो सिखाती है कि हम आत्मा हैं और आत्मा शरीर के द्वारा ये कर्म कर रही है, ये रोल हम प्ले कर रहे हैं, तो अपने आप से डिटैच होना हमारे लिए आसान हो जाता है। जहाँ हमारा जो रोल है वो रोल हम प्ले कर पाते हैं।
तनाव मुक्त रहने के लिए हमारी दिनचर्या भी व्यवस्थित होनी चाहिए। आज की मॉडर्न डे लिविंग में हमारी जीवन शैली कैसी है? दिन भर हम व्यस्त रहते हैं, शाम को हम घर लौटते हैं, रिलैक्स होना चाहते हैं। तो रिलैक्स होने के लिए क्या करते हैं? क्या करते हैं? टीवी देखते हैं। अब टीवी में आप जो जो देखते हैं, समाचार देखते हैं, मानो आप समाचार देखते हैं, मीडिया की सबसे बुरी खबर समाचारों की सबसे अच्छी खबर होती है। आपने वो देखा, आप रिलैक्स हो जाते हैं? हाँ? वो खबर देख करके रिलैक्स हो जाते हैं? हाँ, मानो अब बहनें हैं वो सीरियल्स देखती हैं, और जो सीरियल्स आप देखते हैं क्या वो आपका स्वस्थ मनोरंजन करते हैं? हाँ, या भावनाओं को और ही दूषित कर देते हैं? फिर जो टीवी के सामने बैठा है वो देर रात तक टीवी देखता है, और जो देर रात सोएगा वो सुबह देर से ही उठेगा। कहावत है, early to bed early to rise make a person healthy wealthy and wise. Late to bed late to rise, हाँ, स्थिति क्या होने वाली है? हम देर से उठेंगे, हमारे पास अपने लिए समय नहीं है। अगर हम जल्दी उठते हैं तो हमारे पास अपने लिए समय है, हम व्यायाम कर सकते हैं, हम प्राणायाम कर सकते हैं, हम ध्यान कर सकते हैं, हमारे दिन की शुरुआत सकारात्मक होती है। लेकिन यदि अपने लिए समय नहीं है, देर से उठे हैं, जल्दबाजी में हमें सारे काम पूरे करने हैं क्योंकि टाइम पर ऑफिस जाना है, बच्चों को स्कूल भेजना है, सारे काम निपटाने हैं, तो हरी वरी एंड करी ये स्थिति होती है। और दिन ही तनाव से शुरू होता है और फिर हम देखते हैं बहुत सारे काम हैं, कई काम हम एक साथ करना शुरू कर देते हैं, एक भी काम हम सही तरीके से पूरा नहीं कर पाते। सही तरीका है जो काम हाथ में लिया है पहले उसे पूरा करें और उसके बाद फिर दूसरा काम लें। कुछ लोग इसके विपरीत होते हैं, अपनी दिनचर्या में वो काम करना ही नहीं चाहते हैं, आलसी होते हैं, तो वो काम पर जाते हैं, टाइम पास करते हैं, गपशप करेंगे, चाय पिएंगे, कॉफ़ी पिएंगे, सिगरेट पिएंगे, और जब समय पूरा हो गया तो पता चला कुछ काम हुआ ही नहीं। तो दोनों ही गलत हैं। अगर हम तनाव मुक्त रहना चाहते हैं तो हमारी दिनचर्या व्यवस्थित होनी चाहिए। समय से सोना, समय से उठना, समय से कार्य करना, समय से भोजन करना। कई बार लोग अपनी चीज़ें भी व्यवस्थित नहीं रखते हैं, फिर उनको ढूंढने में तनाव होता है, काफ़ी समय बर्बाद करते हैं। तो जितना जीवन व्यवस्थित चलता है उतना हमें तनाव कम होता है। संबंध, हम सभी संबंधों में रहते हैं।
चाहे परिवार में चाहे कार्य क्षेत्र में, तो संबंध दो तरह से कार्य करते हैं। अगर हमारे संबंध अच्छे हैं तो वो हमारे तनाव को कम करते हैं, क्योंकि संबंधों में हम अपना दुख सुख बांट लेते हैं। कहते हैं दुख बांटने से हमारा बोझ हल्का हो जाता है, दुख आधा हो जाता है। जब हम वो दुख बांटते हैं तो हमें सहयोग मिलता है, वो हिम्मत बंधाते हैं, हमें आशा देते हैं और इस तरह से हमें सहयोग मिल जाता है। लेकिन कई संबंधों में नकारात्मक बातें आती हैं जो तनाव भी पैदा करती हैं। अपेक्षाएं रखना, यदि बहुत अपेक्षाएं हैं, खासकर समीप संबंधों में। हाँ, एक पति सोचता है ये मेरी पत्नी है, इसको ये सब कुछ मेरे लिए करना ही चाहिए, इसका फर्ज है। वो करती है तो ठीक और नहीं किया तो नाराज़ होते हैं, टेंशन में आ जाते हैं। मेरा बेटा है, मेरा कहना मानना ही चाहिए। हाँ, या पत्नी सोचती है मेरे पति हैं, इनको ये सब कुछ मेरे लिए करना ही चाहिए। तो ज़रूरी नहीं है कि हमारी अपेक्षाएं हमेशा पूरी होंगी, क्योंकि हर एक व्यक्ति अलग है। कोई भी दो व्यक्ति एक जैसे नहीं होते हैं। हर एक के विचार भावनाएं अलग-अलग है, व्यक्तित्व अलग-अलग है। तो कई बार कोई अगर हमारी बात नहीं मान रहे या हमारी अपेक्षा पूरी नहीं कर पा रहे हैं, तो हम उनके भावों को भी समझने की कोशिश करें। यदि हम उनकी स्थिति को समझ पाते हैं तो फिर ये तनाव संबंधों में नहीं पैदा होता है। अपेक्षाओं की बजाय हम निस्वार्थ भाव से अपने कर्तव्यों का पालन करें। जो गीता हमें सिखाती है कि निष्काम भाव से हम अपने कर्म करें, उसका प्रतिफल हमें मिलता है तो भी बहुत अच्छा, और नहीं मिलता है तो भी बहुत अच्छा। संबंधों में कई बार ईर्ष्या आ जाती है, गुस्सा हम करते हैं। जैसे तनाव सभी को होता है, ऐसे गुस्सा भी सभी को ही आता है। कुछ कम ज़्यादा हो सकता है, लेकिन गुस्सा हम सबको आता है। और जब गुस्सा आता है तो कई बार हम ऐसे ऐसे शब्द बोलते हैं जो हमें नहीं कहने चाहिए। इसलिए कहते हैं तलवार का घाव भर जाता है लेकिन ज़बान का घाव नहीं भरता है। कहने वाला शायद भूल जाता है, सुनने वाला उसे जीवन भर नहीं भूल पाता, और उसका असर हमारे संबंधों पर आता है। संबंधों में प्रेम खत्म होने लगता है और कई बार संबंध टूट भी जाते हैं। तो संबंधों में ईर्ष्या, क्रोध, नफरत, ये जो नकारात्मक भावनाएं हैं उनको नियंत्रण करना बहुत आवश्यक है।
तो हम अपने गुस्से को दो तरह से कम कर सकते हैं। ऐसे तो कई तरीके हैं, ये पूरा अलग विषय है, लेकिन अगर किसी भी कारण से मुझे गुस्सा आ रहा है, इसने मेरी बात नहीं मानी, झूठ बोला, मुझे धोखा दिया, हाँ, या मेरा अपमान कर दिया, दुर्व्यवहार किया, हम सोचे हम अपनी बात कहेंगे लेकिन अभी नहीं, कुछ मिनट के बाद। और जब हम कुछ मिनट पोस्टपोन कर देते हैं तो दो बातें होती हैं, क्योंकि दिमाग बहुत तेज़ी से चलता है गुस्से के समय, तो हमें समझ में आ जाता है कि सारी गलती सामने वाले की नहीं है, कहीं मेरी भी गलती है, तो कुछ कहने की ज़रूरत ही नहीं है, परमानेंट वो पोस्टपोन हो जाता है। और यदि मेरी गलती नहीं है, उनकी गलती है, तो फिर तब तक हमारा आवेश शांत हो जाता है और हम अपनी बात कहते हैं थोड़ा शांति से, अच्छे शब्दों में सामने वाला उसे स्वीकार करता है। कोई बात हम गुस्से में कहते हैं और कोई बात हम शांति से कहते हैं, फ़र्क पड़ता है? पड़ता है या नहीं पड़ता है? हाँ, हम शांति से कहेंगे तो समाधान मिलेगा और गुस्से से कहेंगे तो उनकी गलती होगी तो भी वो नहीं मानेंगे, क्योंकि गुस्सा गुस्से को जन्म देता है। एक बार ऐसे ही एक अफसर थे, उन्हें अपने स्टाफ की मीटिंग लेनी थी और मीटिंग बहुत इम्पॉर्टेंट थी, उसी दिन डिसीज़न लेना ज़रूरी था। तो उनको लगा कि मीटिंग में कुछ ऐसी बातें निकल सकती हैं जो मुझे गुस्सा आ सकता है, तो उन्होंने अपने असिस्टेंट को कहा कि देखो मेरी टेबल पर एक जग पानी और गिलास रख देना। तो उसने रख दिया। अब मीटिंग ली उन्होंने और बीच-बीच में वो बहुत बार पानी पीते थे, फिर पानी पीने के बाद ही वो अपना विचार रखते थे और मीटिंग सचमुच सफल रही और जो निर्णय उनको लेना था वो ले पाए। तो जो असिस्टेंट थे उन्होंने उनको बधाई दी, कहा साहब मीटिंग बहुत अच्छी रही, लेकिन आप पानी बहुत पी रहे थे, आप क्या वाटर थेरेपी करते हैं, नेचुरोपैथी करते हैं? तो उन्होंने कहा नहीं, मैं नेचुरोपैथी भी नहीं करता हूँ, वाटर थेरेपी नहीं करता हूँ, लेकिन आज मैंने अपनी एंगर थेरेपी की, क्योंकि मुझे पता था कि मीटिंग में जब बातें निकलेंगी तो मुझे कोई बात में गुस्सा आ सकता है, तो उस गुस्से को कम करने के लिए मैंने बीच में पानी पिया और वो सफल रहा। तो जो भी कारण से यदि हमें गुस्सा आता है, हाँ, हम उसको थोड़ा पोस्टपोन करने के लिए कुछ भी उपाय कर सकते हैं। ज़रूरी नहीं हमारे सामने पानी का ग्लास होगा। आप कई बार कहते हैं उल्टी गिनती बोलिए, हम कहेंगे आप ओम शांति कहिए। ओम शांति शब्द में ही इतनी शक्ति है, अगर हम 10-20 बार ओम शांति बोल लेते हैं तो स्वतः ही हम वो शांत स्वरूप स्थिति में चले जाते हैं और फिर हम अपनी जो भी बात कहेंगे वो शांति से कहेंगे।
अगर प्रतिदिन हम योग अभ्यास करते हैं तो भी हमें अपने व्यक्तित्व में परिवर्तन लाने में बहुत मदद मिलती है। हजारों लाखों राजयोगी भाई बहनों का ये अनुभव है कि राजयोग अभ्यास करने से जो उनका गुस्से का स्वभाव था पहले, उसमें परिवर्तन आ गया। तो जो भी विधि हम अपनाएं, आपसी संबंधों में हम अपने गुस्से को नियंत्रण में रखें तो वो गुस्सा जो तनाव का एक बड़ा कारण है, वो हमारे तनाव को काफ़ी हद तक कम कर सकता है। और एक अंतिम तरीका है, हम थ्री एस का फॉर्मूला अपने जीवन में अपनाएं। एक्सेप्ट, ऑल्टर एंड अवॉइड। बहुत सारी स्थितियां हमारे कंट्रोल में नहीं होती हैं, जैसे अभी हमने बात की, तो अगर कोई सिचुएशन मेरे कंट्रोल में नहीं है तो हम उसे स्वीकार कर लें। यदि हम उसे स्वीकार कर लेते हैं तो फिर हमें तनाव नहीं होता है। मानो हमारे परिवार में कोई ऐसे सदस्य हैं या कार्यस्थल पर ऐसे साथी हैं जिनके साथ हमें कार्य करना ही है, जिनके साथ हमें रहना ही है, लेकिन उनका स्वभाव हमारे अनुकूल नहीं है। हम कई बार उनको समझा भी चुके हैं लेकिन वो परिवर्तन नहीं कर पाते हैं, तो फिर हम उनको स्वीकार कर लें। वो जो हैं जैसे हैं उनको समझ कर चलेंगे तो उनके साथ रहने में, कार्य करने में हमें तनाव नहीं होगा। नहीं तो उनकी हर बात, हाँ, हमें सोच, हम सोचेंगे इतना बार इनको समझा चुके फिर भी यही गलती करते हैं, फिर भी बार-बार इसी तरह से ये व्यवहार करते हैं। और कई बार ऐसा होता है, कई अनहोनी हो जाती है जीवन में, हाँ, मानो कहीं चोरी हो गई, आग लग जाती है, प्राकृतिक आपदा आ जाती है, भूकंप आ गया, बाढ़ आ गई, हम उससे प्रभावित होते हैं, तो उसमें हमारा कोई दोष नहीं है, वो परिस्थिति हमारे कंट्रोल की नहीं है, तो उसे हम स्वीकार कर लें और फिर जो समाधान है, अब भविष्य में क्या सावधानी रखी जा सकती है वो हम सोचें। तो समस्या के बारे में नहीं, लेकिन उसके समाधान के बारे में हम सोचें। कुछ बातों में हम परिवर्तन ला सकते हैं, विशेषकर स्वयं में हम परिवर्तन ला सकते हैं। अगर मुझे ये समझ में आता है कि मेरा स्वभाव बहुत गुस्से वाला है, मेरी बहुत सेंसिटिव नेचर है, मुझे बहुत जल्दी फीलिंग आ जाती है, मुझे ईर्ष्या हो जाती है, हमारी अपनी कमी को हम हमेशा दूर कर सकते हैं। हो सकता है उसके लिए हमें थोड़ा प्रयास करना पड़ेगा। आध्यात्मिक ज्ञान योग उसमें हमें बहुत मदद करते हैं। थोड़ा समय भी हम आध्यात्मिक ज्ञान का अभ्यास करते हैं, हमारे व्यक्तित्व में हम परिवर्तन देखने लगते हैं।
कुछ बातों को हमें जीवन में अवॉइड करना पड़ता है। हाँ, आज हम देखते हैं पूरा विश्व एक ग्लोबल विलेज है। संसार के दूसरे कोने में क्या हो रहा है, मेरे ड्राइंग रूम में वो एक मिनट में पहुंच जाता है। हम घर बैठे कुछ नहीं कर सकते, लेकिन हम सुन रहे हैं, देख रहे हैं, उसका प्रभाव मेरे पर पड़ता है। तो यदि प्रभाव पड़ता है, उससे मुझे टेंशन होता है, तो या तो हम देखें ही नहीं, और यदि हम देख रहे हैं, सुन रहे हैं, तो फिर साक्षी होकर के देखें। देखते हुए भी नहीं देखा, सुनते हुए भी नहीं सुना। तो कई बार दूसरों से संबंधित बातों को हमें अवॉइड करना पड़ता है यदि वो हमें प्रभावित कर रही हैं। तो इस तरह से यदि हम अपने जीवन में, परिस्थितियों में, अपनी सोच में परिवर्तन लाते हैं, और उसके लिए हमें अपने आप को समय देना पड़ेगा, क्योंकि मन सूक्ष्म शक्ति है। मन को अभ्यास देना, मन को कहते हैं practice makes a man perfect. तो सकारात्मक सोचना, आशावादी रहना, ये कहना आसान है, लेकिन सचमुच ऐसा करना इतना आसान नहीं है। तो हमें उसका अभ्यास करना होता है और उस अभ्यास के लिए ही हम योग करते हैं। तो वो समय हम अपने आप को देते हैं तो काफ़ी हद तक हम तनाव मुक्त, स्वस्थ और प्रसन्न जीवन जीने का अनुभव करते हैं। तो दो पंक्तियों के साथ मैं समाप्त करूंगी। फूल बनकर मुस्कुराना जिंदगी है, मुस्कुराकर गम भुलाना जिंदगी है। जीत कर तुम मुस्कुराए तो क्या हुआ, हार कर भी मुस्कुराना जिंदगी है। ओम शांति।